नमस्कार श्री जैबिक्खु साहित्य ट्रस्ट आयोजित जैबिक्खुनी 51 मी पुन्य तिथिये आयोजित त्री डीवस ये कारेकरमना आजना बीजा दीवसे आप सवनु स्वागत करिये छिये मित्रो आजनों विश्राय छे मुल्यनिष्ठ सर्जक जैबिक्खु नी वाद करवा माटे आपनी वच्चे आजे उपस्थित छे साहित्यकार पदमश्री डॉक्टर कुमार पारदे साहित जैबिक्खुना सुपुत्र आजे जहरे आपने आप वाद करिये छिये त्यारे सहेज पन अतिश्योक्ति करया वगर अधिकार पुर्वक आपने एम कही शकिये के मुल्यनिष्ठ सर्जक जैबिक्खुनी वाद करवा माटे आविश्रय उपर वाद करवा माटे डॉक्टर कुमार पार देसाई थी वधारे विजी कोई पन अधिकुरुत व्यक्ति होई न शके जैबिक्खुनाए सुपुत्र छे एटला माटे नहीं पाण गईकाले जेम आपने कईउं हतु तेम जैबिक्खुए लोई नो आपेलो वार्षो विजो कोई वार्षो नहीं संसकार नो वार्षो अने मुल्यनिष्ठ सर्जनकारिय नो वार्षो आपेयो छे ए कुमारपाड जीए पूरी निष्ठा थी पूरी प्रतिबद्धता थी सहेज पन विजा कोई पन आकर्षन माँ खेचाया वगर छेला चालीस चालीस वर्ष थी पितानी जेम प्रेरक मुल्यनिष्ठ अने अध्यात्मिक साहित्य सर्जनकरिय ने मात्र गुजरात नुने भारत नुने पन समग्र विश्वमा ज्याज्या गुजराती वाश्यों वसरेला चे ते सवना एक बव आधर पात्र लाडीला सर्जक बन्या चे गुजरात समाचार मा नियमीत्री ते प्रगट थती एमनी कोलम इट अने इमारत ए आपना सहुने माटे आपना जेवा अनेक लोकों ना जीवन घडतर अने जीवन चणतर नुन एक मजबूत माध्यम बनी छे अने आप सव जानों छो छता एनों जिकर करवानूं मन थाए कि आपना सहीत्य नी आपनी भाषा नी आ एक मात्र एवी लोकों परिये कोलम छे कि जेने जय बिखुजी ये शरू करेली अने एमना आहुसान पछी एमना सुपुत्र कुमार पार देसाईए एक कोलम ने नियमीत्रीते कोई पण जातना व्यवधान के क्याई पण अटक्या वगर आज दिन सुधी ये चलावी छे कदाच आपनी बाषा नी आपना साहीत्य नी आपना आपनी पत्रकारिता नक्षेत्र नी आएक वीरल घटना छे पदमश्री डॉक्टर कुमार पार देसाई विश्ये जिटलू कहीं तेटलू ओछू छे एमने शिक्षन, समाज सेवा, संस्क्रूती अने मुल्य निष्ठ पत्रकारिता अने मुल्य निष्ठ साहीत्य सर्जन ए जे एक सीमा, जैबिखू, जी ए दोरेली हती ते एना थी सहज पन बार जवा नो क्यारे प्रहेत्न कर्यों न थी अने ए रीते एमने छेला 40 वर्ष थी साहित्यनी, शब्दनी, संस्कारनी, पत्रकारितानी एमने अभिरत सेवा करी छे एमनू पुस्तक अपंग ना ओजस, कदाच आपणी भाषानू एवन पहलू पुस्तक छे के जेमा विकलांगोनी, दिव्यांगोनी, सिद्धियोनी वाद करवा मावी हती अने कदाच एव पहलू एव आपणी गुजराती भाषानू पुस्तक छे के जने प्रग्णयाचक्षुव माटे ब्रेल लिपी मा एवनू रुपांतर पन करवा मावी हतु इवी जरीते लाल बाद्दूर शाष्त्री जीना जीवन चरित्र उपर लाल गुलाब एमनू कुस्तक 21 साथे साइट हज्जार जैनी नकलो वेचाई आएक विक्रम छे आम तो बाड़पण मा घणीवार कहवायों चेम जगमग थी एमने एमनी पोता नी शब्द यात्रा नी शरुवात करेली अने पिताये जेम आपने गही काले वाद करी के पिताये कहुं के कशुई मारे मारा पिता पासे थी लेवू न थी ने वार्सा मा कशुई कोई नाणा किये वार्सो पुत्र ने मारे आपो न थी पर संसकार नो वार्सो जे एमने आपेओ हतो पोता ना पुत्र ने कुमार पा आपवानू टालिव हतु। अने ए रिते एक प्रतिबद्धता लईने कुमार पार देशाये पोतानी शब्द यात्रा शरू करी एमने आज दीन सुधी अवीरत रिते पाड़ी छे। इना दीन तरीके ए निवरुत्त थया समान तरे एमनू सहीत्य सर्जनी प्रवती तो चालू जहती। पण ए पच्छी गुजरात विश्वकोष ट्रस्ट नी स्थापना थी माड़ी ने एना निर्मान थी माड़ी ने आजे एनोजे विकास अने विस्तार आपने जोई रहा छि एमा पण पदमशी डॉक्टर कुमार पार जिसाई ए चावी रूप भुमी का भजवी छे अने हजुप पण ए दिशामा आगण ने आगण विश्वकोष ट्रस्ट ने लई जही रहा छे। एमनु एक बीजूं पुल्लेखनी पासूंते भारतिय संस्कृतिय जैन दर्शन विशे ना एमना उन्दा अभ्यास नूँ एनु सतत आते एमने चिंतन करिऊंछे सतत अभ्यास करिऊंछे ने खोब गहराई थी उन्दान थी अभ्यास करिऊंछे ने पछी लोकों नी सामे गुजरात मा होई देश मा होई के बिदेश मा होई एमने अने एक प्रवचनों आपी ने प्रभावित करया छे पछी इंगलेंड होई अमेरिका होई पुर्वा अफ्रीका होई केनेडा होई सिंगापुर होई बेल्जियम होई होई होंकोंग होई खास करने परियूशन नि व्याख्यान मालाओ खुब लोकप्रियत है छे इटलू ज नहीं परंतु जैन धर्मना लोकों माटे अने इतर सव जनों ने माटे जैन धर्मने साचा अर्थ मा एनुझे जैन धर्मनुझे स्वत्व छे एने पामवा मां कुमार पार देशाईनी आ प्रबचन श्रेणियों बह मोट्टो प्रभाव उभो कर्यों छे एल आ रिते साहित्य संस्क्रुती धर्म तत्व ग्ण्यान आग तमाम अक्षित्रे एमने उंडान थी खेडान कर्यू अने आयमनी एमना खेडान ने ध्यानमा राखी ने ए अभिवादन रूपे उगणी सोने एशी मा ओल इंडिया तरफ थी 10 Outstanding Personality of India नो एवड पण एमने मेडवे उचे एवड नी यादी तो एटली बदी लांबी थाये छे के एनी आजे वाद करवानू आपने एटला माटेरा दपूर्वक ताडिये छे के आपने एमनी पासे थी एमने सांभळवा छे अने एटलो समय पण आपनी पासे नथी पण एक सर्जक मुल्यनिष्ठ सर्जक ना मुल्यनिष्ठ वारस्तदार तरीके सुपुत्र तरीके एमने आपनी बाशानी जे सेवा करी छे एने ध्यानमा राखी ने सरकार श्री एमने पदमशीनों खिताब एनायत कर्यो शिक्षन माँ साहीत्य माँ अने संसकार प्रवरुती ना घरतर अने चनतर मा एमने आपेलू प्रदान एनी वाद करवाजे ये तो एक आखुँ प्रवचन आपने आप मूँ पड़े पन आजे खुब ज आदर साथे रदयस्थ जैबिक्खुनी स्मृती ने वंदन करीने जैबिक्खु साहीत्य ट्रस् आ त्रण दिवसना कार्यक्रम ना बीजा दिवसे खुब आदर साथे विनम्रता साथे पदमश्री डॉक्टर कुमार पार देसाई ने मुल्य निष्ठ सर्जक जैबिक्खु विश्य वाद करवा माटे आपने निमंत्रा ना पिये छे जैबिक्खु मुल्य निष्ठ सर्जक जैबिक्खु विश्य आपनी साथे वाद करता अन्यदनु बहुच्यू जैबिक्खु मुँ ना निवाई थी पुतरी नोट माझ जूदा जुद्धा सुवा कियो जुदी जुदी शायरियों जुदा त्राक्रूत माझ होई गुजुराती माझ होई अंगरी जी माझ में ने एक संग्रзд दा घ्रह अन्य एया विए नैपतर喔 चीजेता है वह जो मर्चुका इंसान के लिए. कई मैंन अखे आखियें जीवन विशे नी एक जूए ली पर सब्सक्राद केरें. एनो कदाच पहली वाद ए थाही शके, कि जय भिखु साहिट्य ट्रस्ट ना प्रारंभु साथे संकड़ायली चे, आज ट्रस्ट नो प्रारंभु उगनिशने सर्षेठ मा थायो, आज सुधी मा एने एक्सो जेतला पुस्तकोनू प्रकाशन करियो, नस्त मा धोरन, मारमा धोरन साहित्य रसी को आम जनता एने माटे निमंदस परधाउनू आयोजन करियो, जय भिखु एवर्ड आपवामा आवे, जय भिखु स्मृती व्याख्यान ए जुदा जुदा शेहरों मा आयोजीत थाय, एथिये विशेश, युनिवर्सिटी ओमा, जय भिखु सोवन चंद्रक अथवातो शीष्य वृत्ती मले, जय भिखु ना जीवन विशेना पुस्तको प्रिंसिपल नडुमाई ठककरे लखेला, श्री प्रफुल रावले लखेलू, और अवे थोड़ा समय मा प्राध्यापक संध्यावेन भट्रे लखेलू, जय भिख जय भिखु ना नाटक पर थी बंधन अने बुगती नामनू एक नाटक तैयार करूवा मावे, जय आउतिकाले भजिवा शे, और अने साथो साथ, जय भिखु नू आखुई जीवन चरित्र, जय मेह लखियोतू, ए जीवन चरित्र पर थी एनू नाट्टे रूपांतर था जय भिखु साहिते ट्रस तरफ थी, एक लेखक सहायक निधी छे, जय मा कोई पर लेखक, जो कोई आर्थिक मुष्केली मा होई तो एने, कोई पर अरजी वगर, मा तुरा जान थाए इटलू पुर्तु, कोई पर अरजी वगर एने सहायक करवा मा आगा छे, आवा त्रस्ट प्रारम्भ, बहु विलक्षन डिते था, जय भिखु एक अर्थमा के ये, तो खबीर, खुमारी और खुद्दारी नो परी आया था, एमने डायबिटीस वर्षो थी और गणो, प्रेम थी गर्यु खाय और खवडावे, और आखो पन, बारण थी एटलीज नबली, एमना प किड्नी नी तकलिफ, और त्यारे घणी बार, एमना मित्र हो एवा, डॉक्टर एमनी चिंता करे त्यारे कहता, कि मैं जारे शरू आत करी लेखनी, त्यारे में त्रण किशोर कथाओ लखी छे, एनू नाम चे जवामर्द, हिम्मते मर्दा और एक कदम आगे, एटले हूं, म करवा, मागोजू, एमने जह समय जहे बिख्खु साहित्य ट्रस्ट नी स्थापना नो विचार प्रसिद्य जादुगर केलाले आगा, केलाले एक समय, जादुकला मा करवामा आवती छेतर पिंडी ने परिलामे, जादुकला नो त्याग करे ओतो, तिलान जलिया पडियाती एवे समय जहे बिख्खुए एमने पत्तरो लखी ने करू कि आपने त्या व्यपारी तो घणा थशे, पर आज समय मा कलाकार नती तरता, तु एक एवो कलाकार चे स्थीद पर पाचवाओ, एमने प्रेड़ना ने परिड़ना में केलाल, फड़ी पाचा स्थीद पर आप पाचवाओ, एमने करें एक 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 थेली आपिया, जैने कारने आट आटला रोगों छे, और आट आटली बोश्खेलियों पोते आर्थिक संक्रामन मां छे, दिखाई ने क्या रे, खुमारी सी जिवे, कल्पना पन नो आवे, पर एमने काई पोता ना पाचवाओ ना स एक दिवस के लाल एक नोट मधी लईने आवे, थेली पाइसानों एक बंडल लईने आवे, और एमना हाथ ममोखियों, जैने विखो मौन रहा, के लाले बोखु भी थी कायू, क्या हूं तमने न थी आप तो, पर जैय भावी ने, एले के तमारा पत्नी ने आप उछू, जै के लाले जैये मेंनी ना पाडले कि ना हूं ना लही सकू, जैय भी खुय हैंने कहूं, के लाले तमारी साथे नी मारी एक अभीन्न मैतरी शे, अfiguring मैतरी माटे हूं, तमैंको, तो मारो प्राण पन आप, आप पन तमार वा कवरून नहील, के लाले उखे जो तमारे ज़्क ह जान आपवा तईयार छो तो पची आटलू मारू मान तो राखो, जाहे भिखुये कईू ना, तमें मारू जान मागी लो तो आपू, पन आतो तमें मारी शान मागी लो छो, जैने जिंदिगी मां कोई नी पासे कशु लिधू न थी, यह कई नी ते तमारी पासे लाई शके, एकले यह रकम पाची आपी, एवा मा जामनगर ना अनदबाव आश्रम न सांति प्रसाद जी आवया, के लाले अमने सम्झावया, और कहुँ कि आपने कोई पन संजोगों मा जै भिखु ने अथेली आपवीचे, शांति प्रसाद जी भू मिष्ट भासी हता, भू प्रेम् करता, और यह मिने कहुँ, त्यारे जै भिखु यह रकम लिवा नो इंकार करे ने कहुँ, के माहराज, तामे मने एक हो के स्री कदी खड, खड खड खाई खरो, मैं मारा जीवन मा क्यारे सरस्वती ने वेची नथी, और लक्ष्मी नी उपासना करी नथी, माटे हुँ आ रक रकम नूँ करवो ऊचुु। ते शेवते हुँ नक्कि करे ना कोई सतकारिय थाय, कोई नाकित्य ना क्या प्रकाशन थाय। कोई मुल्यणिष्थ्ठ नाकित्य समाजने प्राप्त थाय। उख ए ते लिग यह नक्किकर वामा महावि के अहवे आ रकम माथी कोई सहित्ती क प्रवरूत्ति करवी, त्यारे हवा माथी पक्षी काड़ता जादूगर खेलाले करईू, कि तमारी वात अमने मन्जूर पर तमारे अमरी एक वात मन्जूर राखवी परशे, यानु नाम अमें साहीत्य ट्रस्ट ने, जय भिखु साहीत्य ट्रस्ट आपीू, और ए ट्रस्ट माँ हवे तमारे नाम नानी पारवे, जय भिखु ये कलू, तमें जय नाम राखशो ते, पर हूँ, और ट्रस्ट माथी मारा अंगत कामने माटे एक पन पैसो लैशने, और एमधी आखु ये जय भिखु साहीत्य ट्रस्ट ने उद्भाव थेू, आपे गई काले कि प्राध्यापक संध्यामेन भटे जय भिखु ना जीवन नी, कि टिक मारमी ने रंदेश परशी वातो करी, और त्याने जय भिखु ना जीवन मा आचार ने वीचार मनने सर्खा चाले, कभी कागे एक वार कहे लू एमने वीशे, कि वात वखानू वानिया के कलम रदय वखानू ताहरू भवभव माला भाई, जय भिखु नू बूल नाम माला भाई है तो ए भवभव माला भाई, आरीते, ओगनी सोने ओगंत रिष्थी, ओगनी सोने अग्यों सित्ते सुधी, एमनी करेली साहिच्य सिवा, एना परिपाक रूपे एमने अहित्यासिक नाटी काओ लखी, जीवन चरित्र लख्या, और साथो साथ एमना व्यक्तित्व ना केट केटना जुला जुला रंगो जोगा माला भाई है, जयन कुटूब मा जन्म, आज बाजू मध्धाज व्यपार और व्याउसायमा नुबेला लोको, सारी एभी मध्धानी पासे संप पनों पार पारू, अने छता, पुताना जीवन मा पारावार संगर्शो करया, अने छता आनन्द बेल कहता, कि मने सरस्वती पासे थी जिये मलियू छे, जे कुरूपा परसाद मलियू छे, इना थी मारू जीवन धन्य-धन्य थाई गयू छे, उगणी सोने अड़सथ मां, क कि कलकत्ता मा जय भिखु नो शष्टी पूर्ती समारंबनू आयोजन थायू, आयोजन समय कलकत्ता ना अग्रणी अने समारो ना प्रमुख, श्री मनिलाल शेटने जय भिखुए, एक्विस्त्रण उगणी सो अर्सरट ना रोज एक पत्र लखे वे महत्वनों छे, जय कारबारी यहता, पर मन लक्ष्मी तरफ नहीं, जीवन मां हमेशा सरस्वती तरफ खेंचातू रहूं, अने एक जमाना मां जाने में आ काम शरू करी त्यारे, लेखन, लखवू, एक देवारियानो धंदो कह वातो हतो, अने एक कलम नो धंदो में लिधो, अने एक कलम पकड जहां सारप दिखाए, सत्य नज्रे पड़े, शुचिता ने सेवा भाव जोव अमने त्या सरस्वती नो उपियोग करवो एव वरत राखें। यहां आप वहां पेक मुल्य निष्टा, यहां लख्यू छे कि ए समय जो कोई ने कमानी करवी होए लेखक ने, तो कोई श्रीम करता चरित्र लाखी शेकते होए पर मुझ जानतो होतो कि आवुकरिष्ट मारी कलम नो तेज नहीं रहे अने एटलेच में कोई नी जीवन मा दया स्विकारी नथी अने कोई नू दान स्विकारी नथी अने परिणा में आजे जे कई जीवन गालू चुँ ने भीखु लखे कि मारे मारा जीवन मा कोई नो आभार मानू होए तो हुँ माता सरस्मति नो मानू चुँ के जेने तामें जूओ एक सर्जक आर्थिक मुष्केलियों मां संगर्शों मां पुताना मिजाच्ति कोई वाडा मां बंधाया वीना जीवे इश्यू लखे चे के हुँ जेनो आभा मारा मानू छो एको माता सरस्मति नो मानु चु के जेने मन ने राजा जीवु मान अन्नि शुक आपिजू तो हुझ थे पोतानी कलम ने माते हैं अनी येकलम के भी पोताना व्यवसाय ने शुक है ताह के मारो व्यवसाय तो अत्रनी दला लिनो चे लोकोर सुधी शुगंद पहुचाड़ भी एमारू काम जी जए भी खुना जिमा इवारम मर कहता कि मारा जीवन साथे चार ग जोड़ा है लाज एक छे गवरी शंकर जोशी अर्था सहित्यकार धुमके तू विजू गुजरात समाचार त्रीजू गुर्जर गरंचरतना कार्या ले और चोथो गुरु गुजरात समाचार नी इंट ने इमारत नी कॉलम उगणी सोने चौपन थी ओगणी सोने अग्ण सित्यर सुधी पोते जीवया त्या सुधी एमने आ कॉलम लखी टेमल पर लखे शाहिती लखे भोतिना दाना जिवा अक्षर अने जीवन मां आक्रों परिश्रम करी ने सरस् अच्वा माटे पर एमने घणी मेहनत करिये ती कोई पर विशय उपर लखे तो ए विशय ना बदात संदर्भो एक्ठा करें एक नाणी नोटबूक मा एं संदर्भो नी नोंद लखे और पछी पोतानी कल्पना थी एने विशय विचार करें विक्रमा दित्ते हैमू लख्य करें विशय खुब अभ्यास करें और पछी आखु ग्रंथ लख्यो त्यारे जेने माटे विंसेंट स्मीथ हैं कहें लू कि विक्रमा दित्ते हैमू एतों युद्धनों देवता अचे अने माविश जेतला युद्धों मा वीजय मेड़ बयो एनी गजसेना एवियती के बल तै कि आजरीटरों युद्धा नहीं नहीं कि अल्छतला युद्धनों युद्धनों में टित्थामा उंभव। पहले तो खुमारी, खुमारी येवी कि कोई ने खोटी नीते क्यारे नभवो नहीं, ग्वालियर मा एनी नजीक आवेला शिवपूरी मा एना गुरुकूल मा अभ्यास करता आता, असंस्था मा अभ्यास करता विद्ध्यार्थियों ने, जैन दर्शन, अंग्रेजी भाषा, तत्व ग्ञान, आवधानु ग्ञान अप्वा मा उतो होतो, एक बहुत कुरिष्टे प्रकारी संस्था थी, अन्य सामा ने लीते ए संस्था मा थी महर निकलिने व्यक्ति ए पंडित मनती है थी, जैन धर्वना पंडित मनती है थी, जैन भ को अभ्यास करता त्यारे के वो ख्यालतों के विदेश मा जैन है, एक जैन पंडित तरीके जैन धर्मना प्रसार नू काम करें, आवे समये, एक मध्वित्थ हता, जै विख्वे ना पाड़ी, अन्य कईू, को ताना गुरुजनों प्रत्य आदर व्यक्त करवानी साथे, कई मारे, तो कोई दिशा, जुन्दी दिशामा जाऊँ छे, आमारी दिशा न थी, और एने परिड़ा में, पोतानो सहीत्य प्रेम, पोतानो सरस्वती बाटे नो प्रेम, और एने कारणे एमनिया लग्यों, कोई भुटा श्रेष्ठी होने पन, एस साची वाद केता क्या रही कास्तुर भाई लालभाई जिवा उद्योग पतिने पन, पोताने जे लागे एक हिम्मत पुर्वक ने खुमारी पुर्वक कहता, प्रेम थी कहता, आथी पन्नालाल पटेलों तो कहुँ छे, के जैविक्खु एटले प्रेम नो उभरो, एमनो जीवन नी बीजी विशेष्त एचे एमनी खुषाली, जिन्दगी माँ ज्या जवुतिया खुषाली आपी, सामान ये मानस्ती माणी ने सव कोई नी साथे एक एवो रंदाई नो तंतु जोडता, के जाने मध्यत खुषाली, खुषाली जोवामाल है, एज जमना माँ कालो मुतियों, ब्लेक के ट्रेक ए ख़बर पड़ी के उत्तर प्रदेश ना सितापूर मा थाई चे, ए सितापूर गया, त्यां डॉक्टर पावा पासे एमने आखना मुतियानू, काडा मुतियानू ओपरेशन करा गया, ए समय एमने एवुपण बने लू के डायाबीटिस आवतो हो तो, और डॉक्टर ने कर कि डायाबीटिस हर्षित आशुदी हूं तो, तमारी आखनों ऑपरेशन नहीं करो, त्यारे जहीं भिखुये, ए दॉक्टर ने बुलाई हुने करो कि डॉक्टर साब, इतनी फिकर मत कीजिये, ये डायाबीटिस तो मेरा कुथता है, वो भोगता है, मगर काटता नहीं है, कि डॉक्टर ने बनियु पने हुखे, एका दिवस पछी डॉक्टर ने ओपरेशन करियु पन खागुए, अई रहा पछी थोड़ा गुजिराती होता पने बदाने भेगा करें, दिवाली येती तो एक उजवणी करी, एक उजवणी वक्ते त्याना मुख्य डॉक्टर महर पाहवा ने बूलावया, और अहिया आवी ने गुजरात मा आवया पछी जवख्यु एने विशे लेखो लख्या, और सारी इवी रकम एक्ठी थाई, गुजरात नी जनता है स्रितापुर्मा 2 लाख रूपया नू दाना, इस यमना, और त्याने सभूए एम कहुँ के आ व कर जैविख्यों कहें के नहीं, आव अवर्णू नाम गुजरात वार्ड राखो, इमने रोगनों क्यारे भाए ने, कोई वार पुनीत महरा जावे, कोई वार गोविन परसाद वाइद्यावे, और एकला आनन्द थी वाद करता होई के पछी ए लोकों पोता ना रोगनी वा जात्रा जेवी गई, जिन्दगी ने एक यात्रा मानता हा था, जीवन मां सदाए प्रसन्नता जोवा मलती हती, और एटले ज, अबना प्रसिद्ध वीवेचत, डोक्टर धिरुबाई ठाकरे कहू छे, के जैविख्यों ये तो मोर ना पिच्छधर ना वन्षत छे, और एव अबने परिभाषणों ना घट्ना एटने बाहर काले हूँ, और एव भगवन माहवीर नु चरित्न लगता हूँ, भगवन लुषब देव ना समय नी वात लगता हूँ, भगवन मलीनाथना जीवन नी घटना हव आलेकता हूँ, तया रहे, साँथी मुटी वस्त्तु एब जहीं विश्य लख्युचे मांटे वाजदा थी। अभी एमनी क्या एक मीथी फरियाद पन सामभलवा मलती। पर एनी साथो साथ एस सतत जुवा मलतु। कि एमनी जे खुमारी एती एक कोई अधुबूत प्रकार एती। एक मस्ती एक फकीरी एती एमना जीवन मां। जाता एक तीमल प्रमेशता और त्या मैसी रिलेखन करता पूतान। एस समय एमनी पासे एक कज कोट। एमना मित्रो रोज एमने पूछे का रोज तमें आ अगनों कोट कें पहरो शुबूत। कोईपन प्रकार नू उश्यादा पनू तो एमने फावेदी। एमना मित्रो रोज कहता के एक कापडना त्रण कोट बनावेशे। इतले आहू थाएचे। वास्ताविक्ता एह थी के नोकर इती आवे शांजे एक कोट धोवा मां आवे समार मां इस्तरी थाए पहरीने जयता। पर जीवन मां क्या है? कोई उश्यादा पनू, कोई लाचारी एमने जुगाना मालती। अन्य आने परिणा में एक निर्भाहिता आती। अन्य निर्भाहिता तो एवी के एक वार मारी परोश मां एक नाथानियल नामना भाही रहता आता। एमने त्या कितला क्लोकोई हुवनो कर्यों, एह उमला खुरों पाचार नदी छे, साबर्मती नदी ए तरफ दोड़या। त्यारी जय भी खुब पन खुल्ले पगे एने पकड़वा बाटे दोड़या था। अबा तो एमना जीवन ना अडेक प्रसंग हो छे। कि जया पोता ना प्राणनी पर परवा करे आवीना एमने एक काम करियो गाए। एक समय एक बहुता मोटू असामाजीक तत्त्त्त्त एने एमने धंकी आपिये दे। कि तमें आजे विश्या गुरु चलावीयाची चलावा दो काने कि पोलीस ने जान ना करो। जये भिखो ये दूर करियो और एनी साथो साथ पोता नी हिम्बत थी सावने सध्यारो आपियों। कि कोई आवी मुष्केलियों नी आग मा जुका हूँए तो एमने कोई परवान होती। मुम्माई थी आगरा सुधी नो पांसो किलो मिटर नो प्रवास्पग पाड़ा करें। वागनों पन एमने भेटो थेलो अवी घणी घटना होचे। ये विजिनी ते एक प्रकार नी एमने व्यक्तितुमा अमीरी हाती। कोई ने मले इतले ने पोता ना करी ने ता। अन्य इतले ज पच्छी एप अच्छी एव रहता एज चंदनगर सुसाइटी नो पंगी मच्वभाई होई। कि पची भावनगर ना महाराजा कृष्ण कुमार सेची होई। अज सहुकोई नी चाहना एमने हम्मेशा मलती रही। अन्य एटले ज मानस ना पदने जोईने एरी साथेना व्यवहार मा कोई भेद करवानू एक क्यारी शीख्यानो था। प्रवासमा जाए। साथे गणो नास्तों ने बदू लेता जाए। पुताना साथे ना लोको पुताना परिचितों नोते आपे। पन ए ड्राइवर ने पन आपे। ए समय अम्दावाद ना छिवड़ा ना विस्तार मैं एमने रहवानू नक्की कर्यू। एकज मस मांड मांड कॉर्पोरेशन पासे थी मेड़िवेली। एक तेत्री संबर्नी बसनु छिल्लु स्टॉप ए त्यारे ड्राइवर घहर आवे। मैसे एने नास्तों करावे। और एने खामर अंतर पूछे। कि कोईकने मांटे कशु करी छूटवू। एवी सदभावना एमना जीवन मा नहती। एमना परमित्र धिरुबाई ठाकरे लख्यूचे। कि दुख्याना आशू लूच्वानु एमने लगभग व्यसन थे गए। आम कश्टमा हुए, आँखों काम करती नव हुए, मुश्केली हुए। आशूचे कि दूख्यूचे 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 कि प्रेमनी कथाओ, लखी ने वर्णवी ने अठकी रगाया, अमारा घरुमा एक मगन नामनो मिलार होतो, एक रोच जैविक को सांजे भोजन माते मैसे, त्यारे एमना पक पास आवीना मैसे, एने एक वाटकी माँ भात, दूद, आपवा माँ है, और एक मिलारी नीरा तेखाए एक वार एहूं बनियो, कि ए मगन के एक मार्थी कशू के एहूं लई ने आवे, कि घरना मीजा लोकों ने बहू अरूची थाई, एले घरनो जे नौकर हो, तो ए मगन ने लई ने पाच्छा और नदी ना कीना रे मुख्या आलो, सांज पड़ी, जई भी खुद जम्वा ब कि एने तो आ नदी मा यहां मुख्या वया ची कानकि ए आउ बदू लई अने घर मा होतो हो तो, जई भी खुद जयां सुदी मगन नहीं आवे, त्यां सुदी भोजन नहीं नहीं हो, और हकीकत मा यह बैठा, बजालों को नदी ना किनाना पर तापास करवा गया, सदभग्य कि ए मगन मली गयों, पाछो आवें अने एथिया विश्यश मजानी वात यह चे कि एमने एक पुस्तक प्री ए मगन ने एम करी ने आ बिलाडी ने अरपन करियो तो, आवी एमना जीवन मा केट-केटली घटनाओ चे जहनू स्मरन करू तो पार ना आवे, एमनो आतिथ्य प् कभी काक तो हम्मेशा कहता के तमारा तिया आति थिया पनु पामी ने हूँ धन्य बनी जाओ जओ जओ एवु एमनो आतिथ्य पड़ और अने कहता कि हूँ मान्दो पड़ तो चाकरी माते माला भाई ने घहर जओ एवी मारी इच्छा जओ अवी लागनी नाइरा ना मानस यह जमाना मान अम्दावाद ना शार्दा मुद्रण अरे मान लेखको कवियो प्रकाशको चित्रकारो अब मधा लोको भेगा था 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 यह डाइरा मान क्यारे धुमकेतु होए गुरूंतर आचारी होए कनुदेशा ही होए चाप्षे उद्देश ही होए चुनिलाल अन्य व्यास होए अन्य पच्छी सव आनंद करता है एक मिजाने मददरूप थावानी भावना खरी यह चित्रकार होए तो पच्छी ए लेखक ना कोई सरस्टाइटल ली चर्चा पढ़ करे पर साथों साथ मौज मजा पढ़ करता है भग्यत साहित्यकारों चैने भीगा थ प्रमान में भीडल के वाई एक वर एव बन्यू कि अबनावाद मा एवी एक अफवा आवी के जानीता चित्रकार्ष्णी कनुल देशाए भीजी वार लगन करवाना चे नायरा मा आवात मुकी नायरा मा वात मुकी यह बदा खड़खड़ा टसया पर कनु भईयक चालो करिये आवी आनन्द भरी दिलावरी एलोकुमा थे गुरूंत रा आचारी बैठा हो एक पछी एक रजवारा ना ओठाना कहता जाए रजवारा नी वातों कहता जाए अनुछाथ गोइंद भाई अने शंभू भाई जिवा प्रकाशकों बैठा हुए साथ है एले के एक प्रूट्सान बढ़े नवा अध्यापको हुए एपन आ नाहिरा मा आउता ने जोड़ाई जयता अने परस्पर नहीं साथे एक सबन बानता जैं सर्जकों साथे सबन जैं सामान्य लोकों साथे सबन एम संतों पासे पड़े में सबन सोंगडना कल्यान चंदर जी बापा न समझा के धर्म ने सेवानो रूप केविदी ते आप ही शकाए यह में पासे थी सिख्या पुनित महाराज अनेक वार घहरावे पुझ्या श्री मोटा त्रण निवसुधी इमनी साथे इमना घरमा जैंभिकुना निवास्तान मा रहा है मोगतलाल जी महाराज होई देगामना आनन्द मही महा होई धनकुर मही स्वामी होई पंडित शुकलाल जी होई दल्सुक भाई होई अम अनेक लोको एमने पासे आवे एमनो प्रेम मेड़ में और परस पर आनन्द फेर जीवे एमनो परमित्र शाजरी एने जेंदगी भर ही याद करता आता अने त्यारे पोताना जीवन नी अंतिम विड़ाए एक महीना अगाव रोजनी शीमा है अमने लख्यू के जीवन तो आखरे पुरू था वानुचे बासेठ वर्ष्णों मानस अनेक रुगोती बरेलो और मनस्त्वी पुरुष मागी मागी ने कितला वर्ष मागए और पर लख्यू साथ है के जी आजाय त्यारे कोई ये शोक न करूँ का तो गंविर्ता धारन करिवी अथवात एकाद भजन नी धुन चलाव निर्याधार अशक्त अने गरीबने भोजन आपनों पारेवाने दाना नाखवा गाई ने चार नाखवी बने त्यारे तिर्थाटन करूँ अने एमनू छेल्ल आजे हातू एच पुताना जीवन महातू अने इतलेच एक सरस्वतिना पूजारी उपासा अडख हुमारी लह लहाती खुशाली अनों की फाकीरी विरल महदूरी दिल्ली अमीरी अने मन्नी दिलावरी आप अधूमणी ने एक सर्जक नुझे सर्जन थाए एक सर्जक विपासान जीवन होई एउ जीवन आम जुआ मले अने अन्य परीना में साबर मती जेल मा रहिलो एक कैदी एनू नाम हम एच मल्जी जे साबर मती जयल मा गया पथी पूताना काना आवास्ना समय धन्यान जै भीकुना एत लिद अमारत प्रसंगों वाची अने पूताना जी चे जैविक्षु नी जे मुल्य निष्ठानी महेक नु एक मुटू उदारण चे। ए एचमल जी लखे छे के घरवालों को मेरा आदाब और सलाम जनाब जैबिकु साहब की अचानक मौत की ख़बर पढ़ कर दिल को निहायती अपसोस और मलाल हुआ मर्हूम ने अपनी जिन्दगी बकाउन शायर के कवीना शब्दों मा कहिये तो अजीजी शीखी गरीबों की हिमायत शीखी जैर दस्तों के मिसाहिल को समझना शिखा इमने गरीबों नू दुख शिख्या जानियों और केचे इमनों पक्षली दो पिडितों ना प्रश्णों ने पर समझवानों शिख्या पचिये मान सागर लगा चे हम नहीं मांगते हम लोग मजवे इन्हे कलाम हम तो इंसान का बेसक्ता पन मांगते हैं अमने कोई पन वस् एच मल जी लखे चे मैं इंसानियत के इस देवता को खिराजी अकिदत पेश करते हुए अल्ला से दुआ करता हूं कि उनको जन्नत में जगा अता फर्माएं और तमाम घरवालों को सब्र करने की तौफिक अता फर्माएं छेले जह भी खुनाखा व्यक्तित बने जाने बता अल्ला मगफरत करें अजल आजाद मर्द था इश्वर मारी यह लागनी कबूल राक्षे के ते एक विरल प्रकार्ना मर्द होता आउँ एक जीवन अनुआ आजे आपड़े एकावन मी एमनी पुन्यतितिया स्मरन करिये छे ए मुल्यनिष्ठा ए साहित्य मापन प्रक्टि अने साहित्य ना अने क्षेत्रों मा एपची प्रेमभक्त कवी जैदेव माँ वैश्रों संप्रदायनी वाथ होए शेंशा अक्मर माँ मुस्लिम सं होए रुषब देव मां कोई प्राचीन आदिकारनी वाथ होए मल्लीनाथ के भगवान माहवीर मां जैन तिर्थंकरोनी एक लोग चाहना पामें एवु व्यक्तित्वनों आलेखर होए इबदू और अने इनी पाचार पिला मुल्यों नी सुवास इमुक्ता गया अक्षर दिपने अजवालेंक चाल्यों एकल्वीर अक्षर दिपने अजवालेंक चाल्यों एकल्वीर तालने जुन्जावात तमस्थे डर्यों नहीं एलगीर चाल्यों एकल्वीर जीवन ना तड़का छाया खंखेरी आगर चाल्यों खमीर ने खुट दारी थी खोखारी जीवन माल्यों विपत्तियों नोवाई भवलाई ने जीव्यों ए अमीर चाल्यों एकल्वीर चाल्यों एकल्वीर मार्ग पढ्यासं कटदं कटक थिये मर्द दहार्यों दिजना निती नियम निभाव वावल्यों न गोडों वार्यों ग्नाद चलित ए यशस किर्तिनों ताज छे देशीर चाल्यों एकल्वीर चाल्यों एकल्वीर काल नजन्झा बात तमस्ती डर्यों नहीं लगीर चाल्यों एकल्वीर चाल्यों एकल्वीर चाल दिल्वे तल्वीर तो जैबिक्खु साहित्य ट्रस्ट वती खुब जादर पुर्वक पदमश्री डॉक्टर कुमार पार देशाई नो आपने आभार मानिये मुल्यनिष्ठ सर्जक जैबिक्खु इविश्य ने केंद्र मा राखी ने कुमार पार भाईये खुब जविश्यद ताथी उन्डाण मा जैई ने साहित्य सर्जक मुल्यनिष्ठ साहित्य सर्जक जैबिक्खु ने पुनह आपनी सामे उघाडी आप्या छे, आपनी सामे मुक्या छे, आ त्राण दिवसना कारियक्रम नी एज सफरता गणा छे, कि जै बिखु विशे साम्बले ने आपने सव श्रोता जनू, आजना साम्प्रत समय मा जारे मुल्य निष्ठ सर्जक्तानो दुशकाल चाली रहो चेम कही है तो चाले त्यारे जै बिखु ना जीवन और कवन एमनो संगर्ष और एमनो संकल्प और एमनो संगर्ष ये बदी वातो पदमश्री डॉक्तर कुमार पारदेसाई जै बिखु ना सपुत्र चेमने आपनी सामे मुकी ए माटे जै बिखु साहित्य ट्रस्ट वती रदैपुर्वक कुमार पारदेसाई साहेब नो आपने अभार मानिये जी धन्यवाद